Hello guys, welcome back to my YouTube channel Creative Commerce. उस दिन हमने लास्ट के अपना human capital formation वाले चैप्टर में अपना एजुकेशन किया था कि हमारा एजुकेशन क्या है, कैसे है, ठीक है। उस दिन की हल्की सी आपको मैं दिखा देती हूँ स्लाइड। हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि देखो education implies the process of teaching, training and learning, specially in schools and colleges. It improves knowledge and and develop skills. इसमें हमने एजुकेशन की एक छोटी सी डेफिनेशन ऐसी अपनी तरफ से लिखी थी, ठीक है। आप लोग ये डेफिनेशन अपनी तरफ से और कुछ भी लिख सकते हो। और हमने देखा देखा था कि हमारे 2011 में, 2011 में हमारा जो सेंसस हुआ था उसमें क्या देखा गया था कि पूरे 100% में से बस 74.04% लोग हमारे पढ़े लिखे हैं। तो 2011 का डाटा है ये, ठीक है। और उन 74.0.04% में से 90 टू 95% लोग हमारे जो हमारे जो पढ़े लिखे हैं वो कहाँ पे है, हमारे जो डेवलप कंट्रीज़ है, जितनी भी हमारे डेवलप कंट्रीज़ है वहाँ पे, ठीक है। ये हमने अपनी लास्ट वीडियो में एक छोटा सा अपना पार्ट देखा था। अब हम देखेंगे अपना आगे कि हमारी इंडिया की जो गवर्नमेंट है उन लोगों गवर्नमेंट ने हमारी इंडिया में एजुकेशन के लिए क्या क्या किया है। देखो हमारी जो गवर्नमेंट का जो टोटल एक्सपेंडिचर होता है, यानी जितना भी एक्सपेंडिचर है, चाहे वो छोटा या फिर बड़ा, सबको मिला के जितना भी एक्सपेंडिचर है वो हमारा 1952 और 1952 में 7.92% था और 2010 में वही हमारा हो गया 11.1%, यानी कि जितना भी टोटल 100% एक्सपेंडिचर हमारी गवर्नमेंट करती है उनमें से 100% में से 1952 में 7.92% हमारा एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करती थी एक्सपेंडिचर उस पर एजुकेशन पे। और 2010 में हमारी जो गवर्नमेंट है वो कितना करने लग गई टोटल एक्सपेंडिचर का 11.1% हमारी एजुकेशन पे, ठीक है। अब देखो ये तो हमारा था टोटल उसको उसको देखते हुए जितना उनका गवर्नमेंट का खर्चा होता है। अब जो हमारी जो जीडीपी है देश की, इंडिया की जो जीडीपी है उसके हिसाब से 1952 में हमारी जो जीडीपी थी उसमें एजुकेशन से जो हमारी जीडीपी इंक्रीज हो रही थी वो कितनी हो रही थी 0.64% और वही हमारी 2010 में कितनी हो गई 3.25%। तो ये हमारा, इससे आप लोग खुद देख सकते हो कि जो हमारा इंडिया है, इंडिया हमारा कितना पीछे है बाकी कंट्रीज से। हमारा इंडिया जैसे चाइना, इन सब चीज़ से हमारा इंडिया, आपका Indian development, indian economic development में लास्ट चैप्टर है जिसमें आपका चाइना, पाकिस्तान और इंडिया का कंपैरिजन है। उसमें आपको देखने को मिलेगा कि हमारा इंडिया सब चीज़ों में ज़्यादातर पीछे ही है पॉपुलेशन को छोड़ के।
आगे देखो, हमारा जो गवर्नमेंट है इंडिया की, उन्होंने हमारी एजुकेशन को इम्प्रूव करने के लिए क्या क्या initiative उठाए, या फिर आप कह सकते हो क्या क्या हमारे इंडिया ने प्रोग्राम्स बनाए ऐसे जिससे हमारी इंडिया की एजुकेशन इम्प्रूव हो। ठीक है, तो देखो पहला बनाया था हमारा राइट टू एजुकेशन एक्ट। ये हमारा एक्ट बना था 2009 में। इसमें क्या था कि जितने भी छः से लेके चौदह साल के बच्चे हैं उनको एजुकेशन मिलनी ही चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए उनको एजुकेशन मिलनी चाहिए। अब ये तो आप लोगों को पता ही है कि कितने लोगों को एजुकेशन मिल रही है उनमें से, ठीक है, लेकिन ये हमारा एक एक्ट था कि छः से चौदह साल के बच्चों को एजुकेशन मिलनी ही चाहिए। ये हमारा राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 के हिसाब से था। ठीक है, फिर हमारा एक बनाया गया था कस्तूरबा गांधी बालिका विद्या 2004 में, और ये जो हमारा बनाया गया था ये कस्तूरबा गांधी कौन थी, हमारी जो महात्मा गांधी के उनकी वाइफ, ठीक है, उनके नाम पे ही हमारा एक्ट बनाया गया था। इसमें क्या था, जितनी भी लड़कियां हैं उन लोगों को हमारी एजुकेशन मिलनी ही चाहिए, ये इस एक्ट में था। ठीक है, फिर एक था हमारा सर्व शिक्षा अभियान two thousand two thousand one में बनाया गया था, ये भी हमारा हमारा एजुकेशन से ही रिलेटेड था। ठीक है, इनके अलावा, इन तीनों के अलावा और भी ऐसे कई सारे एक्ट बनाए हमारे इंडिया में गवर्नमेंट ने, ठीक है, जो आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी बनाए गए हैं। और इसी और इसी में आपका ये वाला चैप्टर human capital formation का चैप्टर भी खत्म हो गया। बहुत छोटा सा चैप्टर था, इसमें कुछ नहीं था। सबसे पहले आपको आपने देखा human capital formation क्या होता है, उसके क्या रोल है, क्या यानी इंपॉर्टेंस है उसकी, ठीक है, और उसको हम इंक्रीज़ करने के लिए और ज़्यादा डेवलप करने के लिए human capital formation को क्या क्या कर सकते हैं, ये देखा हमने। फिर हमारा एक टॉपिक था इसमें एजुकेशन का कि हमारी एजुकेशन क्या होती है, कैसे होता है। फिर हमने देखा इसमें क्या क्या हमारी गवर्नमेंट अपने एक्सपेंडिचर का कितना हमारा एजुकेशन पे करती है, ठीक है, हमारी जो इंडिया की जीडीपी है वो हमारी एजुकेशन से कितनी इंक्रीज़ होती है, ये सब देखा हमने। और फिर हमने देखा कि हमारे इंडिया में ऐसे कौन कौन से एक्ट है हमारे एजुकेशन एजुकेशन के लिए, ठीक है। तो इसी के साथ आपका ये human capital formation का चैप्टर खत्म हुआ और ये वीडियो भी यहीं पे ख़त्म हुई। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी।